Welcome to Daily Fact. आज हम बात करेंगे Indo Pacific region के बारे में। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हो तो आप हमारे इनिशिएटिव को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसमें हमारा जो टारगेट है वो क्विक रिवीजन के अंडर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करना। और आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो है Indo Pacific region. ये रीजन कंप्राइज कर रहा है इंडियन ओशन को और पैसिफिक ओशन। यहाँ पर इंपॉर्टेंट कंट्रीज इंक्लूड हो रही हैं इंडिया, चाइना, जापान, फिलीपींस जो कि डेवलपिंग कंट्री है, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और साथ में यूएसए। यहाँ पर यूएसए को भी इंक्लूड किया गया है। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट की अगर हम यहाँ पर बात करें तो जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस की फॉर्म में यहाँ पर याद रखना कि ये मेजर कंट्रीज यहाँ पर इंक्लूड हो रही है, चाइना, इंडिया, जापान, यूएसए। अभी ये जो रीजन है ये कंप्राइज कर रहा है more than half of the world population. तो कितना इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वर्ल्ड की पॉपुलेशन, आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो इसी रीजन में रहती है। साथ में ये भी कह रहा है कि 60% of the GDP, world GDP जो है उसका 60% जो है वो यहीं पर ही है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो economic, economic point of view से भी ये रीजन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्लस साथ में ये भी कहा गया है कि two third of the global economic growth भी आपको इसी रीजन में देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि देखो बांग्लादेश भी ग्रोइंग इकोनॉमी बन रहा है, इंडिया भी ग्रोइंग इकोनॉमी बन रहा है और चाइना ऑलरेडी बना हुआ है। साथ में आप देखोगे कि इंडोनेशिया और फिलीपींस ये भी जो है वो ग्रो कर रहे हैं। तो ये इसलिए जो है वो एक इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो रीजन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन जिस तरह से अगर इतना डेवलपिंग रीजन है, यहाँ पर कुछ एक चैलेंजेस भी है। सबसे पहला तो है टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स, साथ में पायरेसी का केस यहाँ पर चल रखे हैं, टेररिज्म और न्यूक्लियर, सॉरी, न्यूक्लियर प्रोलिफ्रेशन ये इंपॉर्टेंट है। प्लस साथ में एनवायरमेंटल कंसर्न। तो एनवायरमेंटल कंसर्न तो सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पर बना है, क्योंकि अगर आप देखोगे जो यहाँ पर इस रीजन में जो है वो कोरल रीफ्स हैं और ये कोरल रीफ्स जो है वो अभी कोरल ब्लीचिंग की वजह से जो है वो इफेक्ट हो रहे हैं। सेकंड में मेराइन पोल्यूशन का जो है वो यहाँ पे फैक्टर चल रहा है। Rise of sea level, sea level जो है वो राइज कर रहा है, तो वो भी एक कंसर्न है due to the global warming. तो यहाँ पर जो है वो ये रीजन कुछ एक चैलेंजेस जो है वो फेस कर रहा है। प्लस साथ में ये भी कहा गया है कि जिस तरह से चाइना जो है वो रैपिडली रीजन में राइज कर रहा है, चाइना का डोमिनेशन यहाँ पर बन रहा है इस रीजन में, साउथ चाइना सी में डिस्प्यूट्स भी इसके रिगार्डिंग चल रखे हैं, तो ये भी एक कंसर्न है। भारत जो है वो यहाँ पर कहता है, भारत का जो विज़न है Indo Pacific region के लिए, सबसे पहले तो यही है कि भारत एडवोकेट कर रहा है free open and inclusive Indo Pacific region. मतलब भारत कह रहा है कि free open and inclusive Indo Pacific region, हमें इस आइडियोलॉजी को प्रमोट करना चाहिए। साथ में ये कहता है कि कोई भी अगर डिस्प्यूट है तो उसको पीसफुली रिजॉल्व करना चाहिए, जिसमें साथ में ये भी कह रहा है कि हमें क्या करना है, रिस्पेक्ट करना है sovereignty and territorial integrity of the all nations. तो ये टॉपिक जो है वो Prelims और Mains दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope हमारा इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा हो। Please support, share and subscribe Daily Fact. Thank you for today.